उस बेले दा सुन लो हाल जी वाटा लम्मिया ते रसता पहाड दा तुर जान दे गुरा दे लाल जी सरसान दी ते विछोडा पै गया उस बेले दा सुन लो हाल जी वाटा लम्मिया ते रसता पहाड दा सत्गुरु जी दी साजी अतिनवा जी हुए गुरु रूपसाद संगत वाई गुरु जी का कालसा वाई गुरु जी की फत कित्थे चलने आं कलंगिया वाले आ सत्गुरु गुरु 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 गुबिन सिंग जी तो अनन्दगर्दा किला खाली करवाउन लई सत महीने तो वद समा केरापाउन वाले पहाडी राजे ते मुगल फाउजान दे जरनायल पूरी तरा हार हम चुके से इनने लंबे केरे दे बाद वी उननों पुझ हासल नहीं सी होया किले अंदर खान पीन दियां वस्ता विलकुल मुख चुकी हैं सन द्राखतां दे पत्ते जडां उबाल के खा गुजारा करक दे सेंग वाही गुरू दे पाणी अंदर देन कटी करी जान दे सान साथ गुरू जी नाम वाणी नल जोड के सेंगां दी रूख खेडे विच लायां दे अते थोड़े दिन होर एसे तरह कटन लई सिदक ते सिरड़ दा हुलारा दे पहाड़ी ते मुगल फाउजां अक चुकी हैं सन उनना आटे दिगू बना पुरान शरीफ थाल वे चरख का समाखा दियां के तुसी अनंद पर नुशाड़ जावो आसिं आप जी नूँ कोई भी दुख नहीं दे मांगे इस नाल साड़ी भी बनी रह जान दी है आप जी जिद्धर जाहो जा सकते हो फिर जदो मर्जी अनांद पर वाफसा आजान गुरू जी इनना दा फ्रेव चेंगीतना जान दे सी गुरू जी ने पाटे वस्तर टुटा पज्या समान पशुआ दियां हडियां पिंजर गड़ेयां ते लदवा के अपर रिशमी कपड़े नाल टाके अनांद गड़ दे केले तो बाहर तोर दते सिंगान गुपत समझा दता गड़ेया जे केले तो थोड़ी दूर ही दे सन के पहाड़ी राजे ते मुगल फाउजा ने गुरू दा खजाना माल असबाव जाना हला बोल दिता गड़े हकनवाले सिंग गुरू जी दे समझाए होई सी मौका संबाल केले दे अंदर आवड़े गड़े ते वालद गुरू जी ने पहाड़ी राजया पासों ही लाई सान पाटे लीड़े तुटिया काठिया तुट्टा पजा समान पिंजर हड़िया देख पहाड़ी ये बहुत शर्मिंदे होई कुछ दिन होर इसे तरह ही लंग गए कई सेंग पोख नालों लड़के मर जाना चंका जान किले तो बाहर निकल वैरी नाल दो हथ कर अपनिया कीमती जाना वार्शी ही धो गए वैरी दल दी कोई वा पेशन हां गई हुन उन्ना ने औरंग जेव दे दस्त खताम वाली चिठी पेज कुरान शरीफ दी ते गव दी का समखा दी पिछले कीते दी मौफी मंगी कई वार लेलडियां कडियां के आप जी केला शाड़ जावो आप जी दा कोई नुकसान नहीं कीता जावेगा इस नाल साड़ी भी रह जाओ नहीं तासी की मूँ लेके करानू जावांगे पर जावेच साड़ी पत नहीं रेंदी लोग कैन गे इनना लंबा केरा पाके गुरू नु फड़न दीयां फड़ा मारन वाले हुन केडे मू करानू आए हन आए हन कराम विच साड़ा जाओना हराम हो जाओ हुन तुसी अपनी मर्जीनाल किला शाड़ जाओ असी वापस करानू परत जावांगे पहाड़ी ये ते मुगल जरनैल गुरू जीनू मनाले सिर पाने डिक चुके सी उनना विच केरा होर लंबा करन दी सां सत नहीं सी कही इत्थे सिंगाने ते नगरवासियां ने भी गुरू जी गेवेंतियां कीतियां के महाराजी पुख दुखों बहुत दुखी हो गए हाँ खान लई होन तद रखतां दे पत्ते भी नहीं बचे मास शरीर नालों चड़ गया है शरीर हड़ियां दी मुठ रह गये ने आप जी करपा करो के ले नुशाद जावो गुरू जी ने मौके दे हलात नुदेख दे हुए किला शड़न दा फैसला लेले आते कहा के जेकर कोई कटना वापरी ता तुसी सारे जुम्मेवार होगे किला शड़न दी त्यारी होन लगी जो वद्दू सामान सी उसनों आगे विच साड़े आ गया सारे सामान दीयां सुचियां त्यार कर दफ्तर विच कलम बंद कीतीयां गया वड़ियां तुपां भी पानी विच डुबो देतीयां जिमें के तोपां विचो तोप बिजकोख दूजी तोप भगन तेजी निहंगन तेच उत्थी शत्रू जीत इस सतलूज द्रयादे पाणी विच डोब दतियां तांके दोश्मन दे हाथ ना लग जाना कोई भी चीज दोश्मन दे हाथ ना आवे सब त्यारियां मुकमल हो चुकियां सी अनांदपुर साहिवनू छड़न तो एक दिन पहला मेरे वाज्यां वाले प्रीतव ने अनांदपुर साहिवन दे पूरे नगर नू पैदल तोरके वेख्या सब पासे चुप सी गुरू जी दे पिछे सिंग भी चुप चाप मगर तूरियां दे सब पासे चुप दा सनाट चनाटा शाया होया सी साथ गुरू जी किसे अनुखी रंगत विच अननदपुर साहिव दियां गलियां विच आखरी गेड़ा मार रहे सी इस तों बाद इस नगर दियां गलियां कल की तर पाथ शाजी दी चर्ण शोतों सदा ले सुनियां हो गईयां मुड़ बाज़ां वाले दा इन अगलियां विच गेड़ा ना लग से कित्थे जानाएं कीदे कोड जानाएं किसे नुख कोई नहीं सी पता सब सिंगा ने जिना सामान कोई चुक सक्या चुक लिया अपो अपने हथियार संभाल ले साथ गुरू जी या ते बाकी सा परवार त्यारी कर चुका सी वड़े साहब जादे हत्था विच शाष्टर फाड़ पूरी त्यारी विच सानाएं माता सुंदर कर चुक खाल से दे माता माता साहब कर चुक पाई मनी सिंग जी दे जथे हेट पाल कियां विच विराजे होई साना शोटे साहब जादे दादी मां गुजर काउर जी इना दे नाल माया वाले जथे विच शामल होई साना शोटे साहब जादे दादी मां नो पुछ दे किते जानाएं का तो जानाएं की दे कोल चले हाँ दादी तर वाहों देंदी ते छेती का उनदावादा कर दी सब पासे त्यार पूरत्यार खाल से दिखाई दे रहे सी पंज प्यारे सद्कूरू जी दी रहनमाई हेट कमर कसे कर चुके सा न इस तरह शाम तो त्यारी कर दें करों डें काफी रात हो गई साथकुरू जी पाई उदाय सिंग ते पाई दाया सिंग अते होर मुखी सिंग गां समेत के ला अनादगर साहिब तो चल के शिरी गुरू तेग बहादर जी दे अस्थान सीस गां साहिब विखे आन पौँचे साथ गुरु गुरु गोविन सिंग जी ने इस अस्थान ते आके आप अरदास कीती अनादपुर साहिब नो छड़न दी विदागी लई अरदास करके पात्षा जी ने इस अस्थान दिया तिन पर करमा कीती तिया अते उची अवाज विच केहा कैन लगे कोई इस अस्थान दिया सेवा करेगा कैन लगे कोई इस अस्थान दिया सेवा करेगा पर उस वक्त सब पासे चुपशा गई कोई भी ना बोल ले आओ क्योंके सिंग गुरु जी नो छड़ना नहीं साने चाहूं दे पात्षा जी ते तीसरी वार कैन ते गुरुबक्स सिंग उदासी सादू गुरु जी ते चरनी टैपे आ ते कहा के महाराज जी मैं सेवा करनू त्यार हां पर मैंनू हूँ इत्थे आप जी तो विना कोई नहीं जान दा मेरा गुजारा के में होवेगा आप जी दे जान तो बाद पहाडी राजे में दुख देनगे सादू गुरु जी ने सादू गुरु वक्स सिंग नू अपने कलावे विच ले सीने नाल लाले आ अते कहा तू इस अर्थान दी सेवा करदा रही तेरा गुजारा चलदा रहेगा तेनों कोई दुख नहीं दे सकेगा वाही गुरु तेरे अंग संग होवेगा इमें दलासा देके पाथशा जी ने सादू गुरु वक्स सिंग कोडों वी विदाईगी लई अधी राद दा समा हो चुका सी गुरु जी ने किला अनादगर वेखे पहुंच के सारे जत्तेनों कीर्थपुर साहिब वाल जान दा हुकम देता सादो वहीर जितनी भी सी उद्र नो तर पई अनादपुर साहिब पूरी तरा खाली हो चुका सी उठे कंदा सुनसान उजाडे दा रूपतार के ड्राउंदे परतीत होंदे सादो गुरवाक्स सिंग नो एकाल वेच अपना आप वी खान नो आउदा गुरु साहिब नो जान देख ओ पूरी तरा डौर पौर हो चुका सी उस कोड़ों आपना आप भी ना संबालया गया शिरी गुरु तेग भादर जी ते स्थान ते सिर रखके उदासी सादू जारो जार उची उचीरों लग पया अनादपुर साहिब दी बे सहारा होई नगरी जिमें पुछ रही सी के कलंगियां वालया कित्थे चले आए छेपो सतारा सावकाट भिकरमी जा इस तरह कहले ये के बी दिसंबर सतारा सावचार इसवी नो अद्धी रात दे नेड़े मेरे कलंगी तर पात्षाजी ने अनादपुर साहिब नो आपनी आखरी पते बुला देती एप प्यानक रात अनादपुर साहिब तो लेके सरसा नदी तक के में मेरे बाज्यां वाले सब गुरू पर वारते सिंगा सेवकान अलबीती इस दर्दनाद कर रात दा क्यास नहीं लाया जा सकदा अंदाज जालावना मुश्कले इसनो इतिहाद पने तो तो के इस दा दर्द महसूस कीता जा सकदा है इतिहाद पने अपने आप मुखों बुला देनंगे तान गुरू बाज्या वाला तान गुरू कलंगी वाला ठंडी हवा ते कहर दी सर दी शरीर नू पन दी जा रही सी सारा वहीर चुप चाप तुर्या जा रहा सी एक दुख दी कड़ी विच किसे दा कुछ भी बोलनू जी नहीं सी करदा के मैं वस्या वसाया अनंदपुर सहब छड़े आ सी उस अनंदा दी पुरी नू छड़ के बोल भी की होवे जित्थे सदा ही अनंदवर्तदा सी अज के हो जहा समा आया सब कोई शड़ना पै गया कोई होंसला कर बोल दा ते कैंदा के आपां शेती ही अनंदपुर साहब वापस आ मांगे ए सब तरवास देनवाली अंगलना सी मोड किसे अनंदपुर ना देख्या सब मन करड़े करके तानते पोदा पाला जार रहे सी पोदी ठंडी रात विच काफले दे कदम अगे वद देगए साथ गुरुजी दे नाल गिनती दे सिरलत जो दे सिंगा ना जथा सब तो अगे अते विचकार माईया बिर्द ते बच्चे शामल सी इस दियगवाई पाई तरम सिंग जी, पाई मनी सिंग जी, ते होर सिंग कर रह सन पहला जटा सिरला तजोदे सिंगा अंदा सब तो गेसी, बिचकार माया बित बच्चे तीसरे जत्थे दिया गवाई साहिव जादा अजीर सिंग जी कर दे इस तो पिछे होर सिंग खचरां ते लोडींदा सामान ए सारी गिनती हजारां दी नहीं सेंकड़ें दी सी कीरतपुर साहिव तक सब काफला सुख सबीली पहुंच गया इत्थों लग दया ही गुरु जी ने अपने वड़े गुरु साहिबां दे स्थान नो नमशकार कीती कीरतपुर साहिव तक सब सुख सी इत्थों अगे निर्मोगर दी पहाडी ते पहुंचे ही सन के पिछों रोडा पैन लग पेया खड़ लो मार लो बचके ना जान देऊ अली अली दिया आवाज जाने अंदेरी रात नो और भी प्यानक बना देता गुरू पात्षाजी नाल शिरी गुरू हरगोवन साहिब शेम पात्षाजी दे सपुत्तर सूर जमल जी दे पुत्तर गुलावराई अटे शाम सिंग वी नाल ही सन पिछों पारी शोर सोन के पात्षाजी ने बड़ी फुरूत्ती विच एक खात राजे नहन देना इना दुना परावान दे के राजे नहन सिर्मा और वालतो रहा शीरी करुप परताब सूर्ज गरांत वे चौंदा है दोहरा कीर्थ पुरको उलंग के पुनाई निर्मो मुगल पठानन आयके लरे लखे उताबत्रो राए गुलावरो शाम सिंग पिखलिख पत्रा दीन जाहो राज सिर्मोर के मिलो पूप तब चीन कभी संतोक सिंग की ए दोनों प्रा राजे नहन पास सही सलामत पुझ गए राजे नहन ने इना पासों गुरु कल गी तरजीदा लिखे पत्तर पड़के इनादा बहुत आदर कीता रहाइश दा परवंद कार गुजारे लई गिर्वी नादा एक पिंड देदा गुरु पात्षा जी दोवाँ प्रावानों विदा कर एक उच्ची टिबी वाल वदे इत्थे पहुझ द्याओं दुश्मन दी फोज बहुत निडिया चुकी सी पाई उदे सिंग जी वाल पात्षा जी ने नजर मारी उसनों अपना जूड़ा जम्मा बक्षिश कीता ते पंजा सिंगादा जथा वेरी दालनों रुक कर लई गिता शिरी गुर्सोबा ग्रंट विच कवी सैना पाती जी इस तरह लिख दे हन केंदे हन राजा अर तरुकान सब निक्ट पहुंचे यान उदे सिंग ललकार कहे खुशी करी करतार सफल जनम इह पांत कहे दूतन करू संखार पायोदा सिंग जी ने अपनी वीरता दे ओज और दिखाए के दुशमन नो पूरी दिड़ता नाल बहुत देर तक अगे नावदन दता वेरी दाल पायोदा सिंग जी नो गुरु गोबिन सिंग जी समझी गया क्योंके पायूदे सिंग जी ने गुरू जी दा जोड़ा जम्मा पेने होया सी बैरी ने गुरू जी जान बहुत पारी हले की ते एम्हान योदा अपने पंजा साथी सिंगा समेथ इस शाहित भी देस्थान ते वीरगती प्राप्त करकिया कदेश सूर मेने अनंद पुर साहे बेखे राजे केसरी चांदा सिर वड़ के गुरू कल की तरजी समने पेश की ता सी एक वारी ता वेरी दी खुशी दी कोई हद ना रही के असी गुरू नू मार लिया है खुशी विच नारे मार दा वेरी अपनी वड़ी प्राप्ती समझदा सी परशेती ही इननो पता लगा के गुरू जी तांगे निकल गए हन ए पता लगदे हैं इनन दी खुशी मिटी विच मिल गई पहाड़ी राजेती मुगल जरनेल शर्म तर मुगा चुके सी ए पूरी तरह पुला चुके सी के असी गुरू तै कुरांदियां का समझदी हन इनन दी जमीर अन्ह, गारत तै मनुकता पूरी तरह अ मर चुकी सी ए तरमदियां चुछियां का समझ-खान वाले ये लोग तर्म देना दे कलंक सन एध सुवार्थी लोग गुरु जी नो फड़के जामार के इनाम प्राप्त करना चूंदे सी लालच इना दे गलता के परिया प्यासी एध दरजे दे कमीने लोग सन इतिहास इना दे कमीनगी दे पने फोल के इनन सदा फिटकार दा रहेगा गुर संगत जी सूचना आई है के पाईयो दे सिंग जी शाही टिबी तो लड़ता हुया पिंड अटारी तक दुश्मन मूरे अड़या रहा ओदो अटारी पिंड जी नहीं सी वसया एध उत्थों ती करदी पहाडी शाही टिबी दा हिसासी जिस कल्प बिश्टे थले पाईयो दै सिंग जी शहीद होया ओबिश अते गुर्दवारा शहीदी अस्थान पाईयो दै सिंग जी पिंड अटारी वेच शुशो बता है साथिया नो नाल लेके इत्थे निशान साहिव लगा के इस स्थान दी रहंबता कीती शाही टिबी दे गुर्दवारा तीर साहिब पाथ्षाही दस्वी दी अरहंबता 1925 वी नो संत करतार सिंग जी पैरो माजरा वालिया ने कीती सी अगे अगला परकर्ण शुरू हो रहा है सरसा नदी ते विशोड़ा पैगया साथगुरु कलगी तर पाथ्षाह जी सिंगा समेथ सरसा नदी कोड़ पहुँच गए इत्थे पहुँच दे अमरत विड़ा हो गया सरसा दा पानी बहुत चड़या होया सी साथगुरु जी ने अमरत विड़े दी संबाल लई आसा जी दी वार्दा कीरतन अरांब करवा देता कलगी वालया तेरिया तु ही जानदाएं पिछे जंग जोरांते हो रहा सी ते मेरे पाथ्षाह परमातमा दी कीरती सुन रहा हन सवेर हुई देख्या पानी कोज गटेया पर अजेवी पार लंगड़ा ओखाई दोशमन गिदर चांगड़ा मारदाव सरसान दीते आन पहुंचा इत्यों जांग होई जिसदा कोई हिसाव किताब नहीं लाया जा सकदा ये प्यानक तो प्यानक सी वैरी समझदा सी के होन गुरु साड़े हत्थां विच्चों बच के नहीं जा सकदा पर गुरु दियां सिंगा ने बैरी नू अपनी हिक दे जोर रोकी रखिया साथ गुरु जी वालके से नू फटकन ना देता जेड़ा विएद्र नू आया उसनू भुरी तरा चीर सुट्टेया पात्षा जी ने सरसा पार करन दा होकम देता शिरिपंथ प्रकाश विच पाई रतन सिंग पग्विस्तरा लिख दे हं दोहराग दिवस चड़ियो लांगा परियो उत्तर गियो किशनीर को आगय को पाच्छै वड़ियो परियो ना किन हंतीर साहिब जादे छड़ दो रहे सुसत गुर साथ छोटे गए वड़ मात सांग पई ऐसी कशगात बात लिखते हं के देने चले आ थोड़ा जाप पाणी कटे आ कोई अगय कोई पिछे इस तरह सारे संग पाणी विच वड़ गए बड़े सह्व जादे गुरू जी दे नाल सह्व जादे बड़ दो रहे सुसत गुर साथ छोटे सह्व जादे माता जी दे नाल साथ मेरे कलगी तर मारा जी ने नदी दे विच रुक के वी पिछे आरहे वेरी उपर कई तीर शड़े ते कई नामी जर्नैल सदाले टेरी कर देते वड़े सहवजादे पात्षाजी नाल ही सरसा पार कर गए। सारा वहीर बुरी तरा खिंड गए। बहुते सिंग शीदियां पा गए। पानी दा तेज बेग रूड की ले गए। कई पार हो गए। कोई रूड के या। कोई शीदी प्राप्त कर गए। पात्षाजी बलो कई सालां दी मेन तना लिखे अनिकां गरंथां समेट। सब तो वड़े आकार दा गरंथ विद्धिया सारा। कई सनू विद्धिया सागर भी केंदे हन। एवी सरसा दी पेट चड़ गया। हैने शोर विच एक दूसरे नो आवाज मारी सुनाई ना दिती। कई सिक भी बियां ते बिर्द शहीदिया पा गए। कई बच्चे भी मारे गए। साथ गुरु जी दा परवार पूरी तरह विछड गया। वीरा नाड वीर ऐसे बिच्चड़े के फिर दुबारा ना मिल सकें। बड़े साहव जादे कल की तर जी नाड सरसा पार कर रुपड़ वाले चले गए। शोटे साहव जादे ते दादी मां गुजर कओर जी सरसा नो पार ना कर सके। सरसा किनारे किसे उजड रहाँ वल होत रहे माता सुंदर काउर जी माता साहिब काउर जी पाइमनी सिंग जी दे जथे समेट सिंगा समेट सरसा तो पार रूप पड़ जा रहे सरसा दे किनारे बहुत कहर वर्तिया सब कुछ हस्दा बस्दा उजड गया पंथ वसे मैं उजड़ां वाले कल गीतर जीदे बोलां वाली कहानी सच हो गई सत्पो सतारां सो काट बिक्रमी 21 दसंबर 1704 इस वीदी चड़ दी सवेर नू गुरू परवार नू बिछोड़न वाली मंद पागी रात कहा जाएगा ते मंद पागी होने पड़ी परवार नू बिछर के माता सुंदर काओर जी माता सहर काओर जी ते नाल दो टेलना जिना विचोँ पागो ते बीपो दो में टेलना पाई मनी सिंग जी पाई जवाहर सिंग ते पाई तन्ना सिंग ए दोनो दिल्ली दे रहन वाले पाईजवार सिंग ते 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 पाईजवार सिंग और उड़ा दे रिष्टेदार सी जो खास इतवारी शर्दालू साना प्यार वाले सिंग साना मातामा सिंग ते दा सिंगा इना दे कर जा पहुंचे इना ने पुझ के सिवा की ती पाई मनी सिंग जी समेट सारे सिंगा ने सारी रात जाके पैरा देता एक कड़ी भी ना सौंसके सारी रात मौके दे हालाद दे तो लेंदे रहे इरात मातावाले वी कटनी सोखी नें सी पुत्तर पती ते रब वर्गी सासदा विशूडा तोर सीनेनु तू उपाई जान्दा सी अनांदपुर साइब तो सरसा तक दा साफर अक्खा मूर्यों परे ना जान्दा के में वैरी ने तोखा कीता के में सरसाच अक्खा नाल रुड़े जान्दे सिक्ख सेवक तके पोकते दुख दे पने संग जाना हू लड़दे अक्खा मूरे वार वार आनम आनके मामा दे सीने चहल चल मचा नीद उड़ा दिन्दे पुत्तर किते होनगे पती दी सेवा विच कौन हाजर होगेगा की भीती होगेगी इना सुचा विच सारी रात पासे लेंदें बतीत होगे शिरी गुर परताब सूर्ज गरंथ पाई संतोक सिंगी लिख देहन एक ही रात बसे पुर रुपर पोर हुए गाड़ी में लीन चड़ाए दिल्ली के पंद परे चल के दिन केतन में तह पुँचे आए एक रात रुपर रहे सवेर हुंदिया गड़ी विच सवार होगे गड़े विच दिल्ली देरा चल परे दिन केतन में तह पुँचे आए दिल्ली कुछ दिना विच पहुंच गए सवीर हुंदिया दोनों मातावा पाई मनी सिंग पाई जवाहर सिंग पाई तन्ना सिंग अते पागो ते बीबो इस हारी पेस बटाके एक बैल गडी विच बैट कई दिना दा कष्ट पर या सफर तै करके दिल्ली कुछ गए मर्दा में पेखतारन कर ले मर्दा में वस्तर पहले एथे पाई जवार सिंग दे कारजाविरा चे दिल्ली विच इदर कल की तर पात्षा जी पेंड कनो ले विच दी हुंदे होए पेंड फिड़े ते लोदी माजरे दे रस्ते पढ़े रोपड जा पहुंचे मूरे रोपड़ी पठान गुरुजी दे वहरी वान बेई माननी दी हद टप गए क्यों के कदे ए पठान गुरुजी कोड अनंदपुर साहिब नौकरी कर दे शी गुरु कर तो इनाम ते तना खाहा लेंड वाले पठान गुरु कर ते दुख ही वन के पंथ परकाश विचे इस तरह लिख्या है आगे आई रोपड तुरुकारी बहुत पठान होत जह मारी ते होते नौकर थे साथ गुरुकने पावत इनाम सुवण गिने कोडे योडे उन देत इनाम पए बेईमान ना आये काम रोपड दे पठाना नाल चंगी चड़ा पहुए इना बेईमान दे सेंगाने बुरी तरह मूँ पने बहुते पठान मारे गए बाकी पिछे नूँ पाज़ा अपनी जान बचा गए पाच्छा जी पेंड कोटले पहुँच गए इत्थों दे निहांगखा पठान ने बहु बहुत प्यार शर्दा नल खोल दते हैं फेर गुरु वाल कोटले गए उन दरवाजे खोल देखाए शेरी पंथ प्रकाश पाई रातन सिंग पंगू इस तरह लिख देखान निहांगखा पठान गुरु करदा बहुत शर्दा लू सी इत्थे भी दसना वाजवरेगा के इन फिदे वड़े बड़े रे भी गुरु करते शर्दा रह देसी शेम पाथे शेंधे पाथे गुरुहार गोविन जी शतीने पाथे शिरी गुरुहार राय सहभी जी ev ने ना देग रहा है नू पाग लाग के गए सान। पहली वार पंगाणी दा जंग जत के पॉंटा सब तो बाफ सौंदे हुए। इना देकर ठैरे। दूजी वार नहांग खान दे लड़के आलम खान दी मंगणी दे सदेते। गुरू जी बिशेश करके पहुंचे। तीजी वार कुरुक शेतर दी वाफ सी समें इते आए। तीज चौती वार पातशा जी इस देकर विचाए। नहांग खान ने अनंद पुरु साइब शड़न दा सारा हाल पुच्छे। अपने लड़के आलम खान दी मंगणी दा सदा पतर देन। अपनी बेगम ते लड़की अपनी मम्ताज नू नाल लेके एक रात अनंद पुरु साइब नहांग खान पठान रहाया सी। उत्थे दी रुछानियत उत्थे दी नजारे नू पली पात जान दा सी। सारी कहानी गुरुपात्षाजी पासों सुनके इस दा हिर दा बहुत दुखी होया। परिवार दे विशोडे दा इस सुनके इस दा मान चूठिया का समा खान वालेयां मुगलां ते पहाडियां नू लानत पाउं लगा। इसने गुरुपात्षाजी दा असन एक लुकमी कोल्टी विच लुआ देता आप सारा परिवार सेवा विच डट गया। जाखमी सिंगां दे मल्लम पट्टी कीती। आज अखे समेवी नहांग खाने प्रीत दियां तंदां टुटर ना देतीयां अग्ये नालों विवाद के तनों मनों सेवा कीती। ताने ए परिवार जो मुसीबत दे समेवी गुरुपात्षाजी नाल प्रीत पाउ सेवा देख जाने लुट रहा सी। गुरुपात्षाजी पलंग ते वैठे अजेस सवेली विच ही सन के सहवजादा अजीद सिंग जी। पाई बेचेतर सिंग नों बहुत ही गंबीर जखमी हाल ते विच ल्याव। गुरुजी दे समने हाजर होया। जो पेंड मलक पुर्वेखे दुश्मन दी चड़ाप विच सखत जाखमी हो गया सी। गुरुपात्षाजी ने पाई विचेतर सिंग जी वाल देख जित्थे आप वेट थे सी। आप खड़े हो गए उस पलंग ते लिटागता। इस दे डुंग जाखमा ते पटियां बनवाई या। दसमें पाध्षाजी ने वेरी दा कोई प्रुसाना जान। इत्थों जाना चंगा समझया। इस निहाग खाँ पठाण दी प्रीत देख पाध्षाजी ने परसान हो इन अनू कटार अते शिरी साव दी वक्षिश कीती। ते सब तो बिदाईगी लई। निहाग खाँ दा लड़का पाध्षाजी नू रस्ता दसन लई। पिंड लखमी पुर तक नाल गया। दे अंदर पाई सुखा सिंग इस्तरा लिख दी हन। जो पई माजर बूर सुना एक गराम ठांड पए देत प्राभगुनता आम। पाणी पियो तहां गुर देवा तानक पानक पायो कश पेवा। बूर माजरे एक हूतो साथ गुरुजी ने जल शक्या। मुहात तो ता आले दो आले तो बहरी दीपन कलेई। सिंगा ने भी जल पानी शक्या। मुहात तो सुचेत हुए। किसे प्रेमी ने गुरुजी नू आन्नम शकार कीती थे दस्या। कि पात्षाजी जेड़ी फाज पहाडी राजया नू औरंग जेव पासों मगवाई सी। औरंग जेव पासों जो राजया ने फाज मगवाई सी। वो नेड़े दे पिंडा वेचे पौँच लुकी है। छेती ही एद्र नू आ रहे है। उस दी घिनती। दसन पात्षाजी ने खुद ही आपने जफर नामे वेच लिखी है के दह लाक बार आयद बरो वे खाबर। जिसनों दास लाक मने जाता है। दसन वाला कोड सवार सरकारी सिपाही। गुरू दस मेश जी दा शर्दा लूसी। पात्षाजी वेरी दी सारी सूलाय इत्थों पेंड दुग्री विच इत्थों दी हुन्दे हुए। पेंड तालापुर दी उच्ची टिबी तो लंग दे हुए। चमकौर दे बाग मेच जाविराचे। गुर्द्वारा प्रवार विशोडा वाली था इस उच्ची टिबी ते 1947 वी तो पहला एक कवर हुन्दी से। ये वी संगर दिले थोड़ी बड़ी लाब दायक जानकारी है। जित्थे गुर्द्वार प्रवार विशोडा वाली था इना। इस उच्ची टिबी दे उत्ते 1947 वी तो पहला एक कवर हुन्दी से। सथानक मुसलमान इसनों सरसाद युद्ध चो शहीद होया मन के पूजदे सान। संत करतार सिंग जी पहरो माजरा वालेया ने। 1925 वी विच इस कावरनू टाके इत्थे गुर्द्वार प्रवार विशोडा सारया। 1924 वी विच संत अजीद सिंग जी सावका मेले ने गुर्द्वार दी मौजूदा इमार्थ समेथ इत्थे होर वी क्लिव सारियं करवाईया ते गुरू का लंगर वी चलाया। अगे सन 1998 में इस वी तो इस अस्थान दा परवंद शुरुम्नी गुर्द्वार परवंद कमेटी शिरिया मरतसर साहिब एक्टस तासी तैत कर दिया रही है। पिंड कोटला निहांग वेखे निहांग खांदी पुनानी हवेली किला मौजूद है जो खंडर दा रूपतार किसे दी निजी वरास्त बनी हुई है। सिख पांतन विष्दी सेवा संबार लिक कदम चुकनी चाईदे हन। सानु याद होना चाईदा है कि कदे शेमें पात्षा गुरुहार गोबिंद जी। सत्में पात्षा गुरुहार राय जी। ते दसमें पात्षा गुरु गोबिंद सिंग जी दे चर्न। इस हवेली विच पाई हन गुरु जी ने एथे अपने चर्ण पाई हन अगे हुना पाई विचे तरसे उन्हादी शहीती उन्हादी दाल माता मुम्ताज उन्हादा जीवन पाई ओदेवर विच जान दे जदो गुरु कल गीतर महाराजी पोटले नहांग खान दी हवेली चो चले गए किसे चुगल ने रुपड़ दे कोतवाल जिस दाना जाफर अली खान सी उस पास जाचुगली कीती के नहांग खान दी हवेली किले विच सिंग आई हुए ने कोतवाल ने हवेली ने के रापा लेया सारी तलाशी लाए अपनी तसली कीती उस ने कोई भी सिंग ना में देया अखीर एक कोटडी जो अंदरों बांद सी उस दी तलासी लैन लेक कोतवाल ने नहांग खान उस दा कुंडा खूलन लेकिया निहांग खान ने किहा कि इस कमरे विच मेरी लड़की ते मेरा दामाद सुते पाए ले जे चाहोता मैं तो हड़ी तसली करवा सकता है उत वार खेमा मांग वाफस चला गया उस खोटडी पाई बचेतर सिंग ये ते निहांग खान दी बेटी बीबी मुम्ताज सी जो पाई बचेतर सिंग जो बेहुशी दी हालत विच बहुत जखनी सी उस दी सेवा कर रही सी पिता दे मुहोती ते नामाद दे बोल सॉन बीबी मुम्ताज ने जखनी पाई बचेतर सिंग दे चरना दे अपना सिर राख कदता ते उसनों अपना पती मन लेया उस दी बहुत सेवा कर दी रही आगली रात पाई बिचितर सिंग जी चलाने कर गया नहांग खाने पाई गुरसा सिंग गहूनिया ते पाई बग्गा सिंग तरखान नो बुला के देन चड़न तो पहला केले अंदर एक खूद एकोड सुसकार कर देता सवेर होन तो पहला सेवा जी नुँंग इठा कैदन दे संबाल लेया कोई निशान बाकी न रहन देता बीबी मुमताज जो उस समय बसी पठाना नगर विच मंगी होई सी जनो उसने अपनी माँ जिस दा नाम जैना सी जैना नो कैदता के मैं हुन कदे भी निका नहीं करावांगी सारी हुमर अल्ला दी बंदगी करांगी उस तो बाद कर दे आने उसनो कदे निका ले मजबूर ना कीता और हर रोज अमरत विलेशन आन करके चौंकडा मारके उस कोटली मूर वैट के सिमर दी जने दसमेश जीवरा जैसन अपने नेम तो बाद ही वो कुश शक दी ते शकाउं दी अते सारा दिन माला फेर दी नें दी शामनों पाई वजकतर संगी दे अंगीठे वाले स्थान मूरे वैट के नितने नेम करके पोजन शक दी ते देर रात तक सिमर नाले विजोड़ दी ओ इनना दो मास थाना ते बहुत ही शर्दा नाले चाड़ू फेर दी ते दीप को भी जगम दी दिन रात सिमर न विचलीन होई बीबी मुम्ताज संत रूप हो गई ओ बहुत ही कट बोल दी सी ते जो भी वचन कर दी सी ओ सच हो जान दा सी सच है सिद्ध दी मूरत बीबी मुम्ताज दसमें पाथ्षाजी दे चर्ना नाल उस्ता था प्यार सी बीबी मुम्ताज दा बहुत ही कट बोल दी ओ कदी कदाई अपने मुहों बोल उठ दी सी पंजक शवद जा पंजक लफज उस दे बड़े पसंदीद आसान जो आखर बोल दी सी बोल दी होई कदे कदे केंदी पाने दाखा बिंद गुरू गो बिंद सिंग जी पाने दाखा बिंद गुरू गो बिंद सिंग जी जा केंदी हर्थाएं सहाई गुरू गो बिंद सिंग जी हर्थाएं सहाई गुरू गो बिंद सिंग जी हरता करता आप गुरू गो बिन्द सिंग जी अगे कर दे केंदी बिर्दवाने दी लाज राखे गुरू गो बिन्द सिंग जी बिर्दवाने दी लाज राखे गुरू गो बिन्द सिंग जी जा फिर पंजमा बोल केंदी वावा पात्शाही गुरु गो बिंद सिंग जी वाबा पात्शाही गुरु गो बिंद सिंग जी बहुत कट बोल दी जदू भी बोल दी ते एहे बचन करें करती से शर्दावाँ लोग बीबी जी दे दर्शन कर ले उस दी उडीक करते रें दे हाड सु दी चौथ 1710 इस भी नू गुरु हर राइजी दी पुत्री बीबी रूब कर आपने कलोगते पुत्र अमर सिंग अते कीर्थ पुरसाबदिया संगता समेत बीबी मुम्ताज नू मिल ले कोटला नहांगच आई बीबी रूब कर संगता समेत एक रात एठे ही ठहरी ते उसने बीबी मुम्ताज नू बैठन वाली कि चौंकी पेट कीती ये तो पता लगदा है कि कितना प्रेम गुरु दी पुत्री बीबी रूक और अपने दसमे पात्षाता नू गुरु गोवन सिंगी दी मुँ बोली पुत्री बीबी मुम्ताज नल करते सन सन 1947 वी दी बंड समे एक चौंकी कितरे गुम हो गई ते मुड अज तक इस वारे पता नहीं लग सके या गुरु हर राई जी दी ती ये ते गुरु दसमेश जी दी वरोस आई ती बीबी मुम्ताज ने सारी रात गुरु कर अते गुरु परवार्दियां बातां कर देयां प्यारनल विदा कीता ते बीबी रूप का और संगता समेथ कीर्थ परसाव जा पहुंचे सौ साल दी उमर तक बीबी मुम्ताज ने कोटला नहांग दे किलेच रह के जीवन बतीत कीता ते फिर नौरांग पूर चांडियां ये दो पिंडने नौरांग पूर ते चांडियां इते दक केला सी जो कोटला नहांग खान दा इसी उसके लेविच चलीगी एक केलावी उना दी अपनी रियास्त दी नहीं आउंदा सी जिसनुन बीबी दे पिता नहांग खाने अपने पिता नौरांग खान दे नादे बनाया ते पिंडन नौरांग पूर दी वसाया सी दो स्पाही भी बीबी दे नाल ही गए जो दिन रात सेवा विच जूटे रहे सेवा कर दे रहे बीबी जी ने इस के लिए विच एकत्ती साल तक तापसा देया सिमरन कीता ओ इन्ना एकत्ती सालां विच हर वारी सालच एक वारी पो महीने चानने पाकदे चौथे नू रास्ते वह के कोटला निहांग खांते किले अंदर बने दोमा स्थाना दसमेश जी ते पाई बेचे तरसिंग जी ते इना स्थाना ते बहुत शर्दा नाल आके मत्था टेक दी से ओदे थे आउन ते होर भी बहुत सारी यां संकता आन जुड़ दी यां ते बहुत ही रोणक बनी रेंदी कड़ा प्रशाद अते गुरु के लंगर दे वरतारे अटुट वरत दे बीबी कुछ दिन एथे रहके बापस नौ रंग पोर दे केले न मुड़ जान दी सी बीबी मुम्ताज ने सारी उमर सिद्क दी मूर्त बान गुरु चरना दी प्रीती च गुजार दिती 111 साल दी लमेरी उमर पोग के जेट महीने अमरत विले नौ रंग पोर दे के ले अंदर ए रंगी हुई रूँ साथ गुरु गोविन सिंग जी दे चरना विच सदा ले लीन हो गई आलम खान दी इकलोती छोटी पैन बीबी मुम्ताज दा जानम माता जैना दी कुखों 1699 इसवी नो नहांग खान लेग रह होया ते उसने मई अठारां सो भी इसवी नो चलाना कीता ओए एक ऐसी महान शक्षियत है जिसनो गुरु दसमेह जी तो लेके सिक राज तक लमेरे सफर नो अखी देखन दा सुपाग परापत होया जिसन औरंग पुर्दे के ले चे उसने चलाना कीता ओके लेवाला स्थान होन पिंड बड़ी देरा कवेच ओंदा है इत्थे गुर्दवारा बीबी मुम्ताज जी बड़ी साहिब बहुत ही अली शान उस्रया होया है इस अस्थान दी रमता संत करतार सिंग जी पैरूमा जरावाले ने कीती सी पिबी हमत का और वी एत्थे सेवा करोंदे रहे जो के चलाना कर गए हान बावजूदा समेच निहांक सेंग एत्थों दा परबंद चलोंदे हान अस्थान बाण तो पहलना लोग इसनों फुफी कोटडा निहांक दा स्थान कहा कर दे या किले वाली टिबी करके जान देशीं किले दिया निशानिया नामातर ही दिस दिया ने एक पुरातन हुआ ते ए अस्थान पहाड़ियां दे वीच बड़ाई सुन्दर सुभाइमान है अगर किसे ने दर्शन करने हों चाईदा है बड़ा रमड़ी का स्थान है पोंच मारग ऐसा है के रोपड़ कुराली रोड़े उते रोपड़ तो चार किलो मीटर दी दूरी थे पिंड रंगील पुर ते इत्थों पिंड पुखराली नौरंग पुर ते पिंड बड़ी साहर पता गुर्दवारा बीबी मुम्ताज जी पिंड बड़ी डाक कारमिया पुर तहरी दे लारूप नगर है इस दे बार एभी जानकर इनाल ही दास देनी लाजमी है कि गुर्द समेश जी या ते पाई बचेतर सिंग जी दास्थान पिंड कोटला नहांगज बने होया है गुर्दवारा पठा साहिव दे मूरे दी रेलवे लाइन लंग के इत्थे पुज जाईगा ते पाई बचेतर सिंग जी जो गेंडे दी खाल टाल राख दे सन ओवियती मौजूद है इक गल होर याद रखन वारी है कि इसे पाई बचेतर सिंग जी ने किला लोग अड़वे खे हाथी मस्त हाथी नल मुकावला करके जित प्राप्त की ती सी बाजावाली प्रीत्व ने इसनों गालना लाके था पड़ा देता सी रूप पड़दा से कराजा पूप सिंग हर महीने चानने पाख दी चौटी नू अपने एल कारां समेथ गुरूद समेश जी अते पाई बचेतर सिंग जी दे स्थान दे दर्शन करण दा हुंदा सी ओदों पठा साइब बाड़ा स्थान आजे परकट नहीं सी होया जो बाबा जून सिंग जी ने 1937 भी नों परकट करके एते सेवारम कीती पुन्या ते मस्यात ते चौद में दिन नू चाओदस जा चौदे केहा जानता है हाँ बाकी दा आफ संगत दे चरना चे भी बेंदी है के ए जो लड़ी है हर संगत दे मान विच चाह हुंदा है शर्दा हुंदी है प्रेम हुंदा है के ए जो शहीदी दे हाड़े चल रहे हैं इना दे बारे पूरी जान करी होगे तांके गुर्सिक संगता इस इतिहासक जो हो चुकी हैं गुरू की हैं साखियां गुरू साहब दे कीते हुए महान कारज उन्ना ने जो साड़े ले कीता किमे किमे उन्ना दा जीवन बीते आ इस हारा को जैसान नो फता होगे इसलएए हारे को गुर्सिक दे मन विच बड़ी इच्छा होंदी है तो इस उपराले नो संगती समांग नो इच्छा नो देख दे हुए उपराला कीता गया के आप जीदे समने पोदियां चेराता साका चमका और साका सरहंद इस हारी दी सारी लड़ी आप जीदे सनमुख पेश कीती जाए सुनाई जाए तांके संगतां सुनके लाहलेन बाकी दा इतिहास हुआई गुरुजी का खालसा हुआई गुरुजी की फत्षिए उम्र ने आणी दो बच्चे आँदी इक मा बुढड़ी साथ करे दे दोशे ना निर्दोशादा कौन है जो इनसाफ करे कैसी होनी न खेडी चाल जी गंगु पापी उना दे नाल जी सरसा न दी ते भी छोड़ा करे